साथियो इस साल दिवाली की तिथी को लेके लोगों में कुछ कन्फ्यूशन है कि दिवाली 31 अक्टूबर की है या 1 नवेंबर की है तो मैं आपको बता दूँ कि अमावस्या तिथी 31 अक्टूबर को शाम को 3 बच कर 53 मिनट से स्टार्ट होगी और 1 नवेंबर की शाम 6 बच कर 16 मिनट तक रहेगी तो इस तरह दिवाली का पर्व हमें एक तारिक को मनाना सबसे जादा शुब होगा क्योंकि उस दिन स्वाती नक्षत्र भी है और शुक्रवार मा लक्ष्मी का भी दिन है और हमें प्रदोशकाल में अमावस्या तिथी भी मिल रही है तो लक्ष्मी पूजन प्रदोशकाल में होता है और प्रदोशकाल क्या होता है प्रदोशकाल होता है सूरज डूबने के 45 मिनट के आगे पीछे का समय तो इस तरह से अगर हम एक तारिक को दिवाली मनाते हैं तो 6 वच कर 16 मिनट तक हमें अपनी पूजा कर लेनी होगी मतलब 5.5 से लेके 6 वच कर 16 मिनट के बीच में आप अपना लक्षमी पूजन कर लीजिए और बिंदास एक तारिक को दिवाली मनाईए अब कुछ लोग कह रहे हैं कि 31 तारिकों भी प्रदोश काल में हमें पूरी अमावस्या मिल रही है और निशत काल में भी मिल रही है तो 31 अक्टूबर को हम क्यों नहीं कर रहे हैं दिवाली तो हम इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि अमावस्या तिथी सुबा के वक्त सिर्फ एक तारिको है और मावस्या के दिन पित्रों का पूजन किया जाता है और पित्रों के पूजन से पहले लक्ष्मी पूजन कर लेना ठीक नहीं होता इसलिए एक तारिक को सुबह पित्रों का पूजन करिए और शाम को लक्ष्मी पूजन करिए और दिवाली धूम-धाम से आपके पर्व आपके जीवन में रोशनी भर देगा आशा है आपको हमारे ये वीडियो अच्छा लगा होगा इसको और लोगों तक भी शेयर करें ताकि लोगों के कंफ्यूशन दूर हो सके बहुत-बहुत धन्यवाद